प्रेंड्स हेल्दी रुस्वी में आपका स्वागत है आज भी बनाएंगी लोकी का जूस लोकी का जूस हमारे सरीर के लिए कावी लाब धायक होता है यह हमारे सरीर से बजन घटाने में मदद करता है क्योंकि इसमें फाइबर बहुत अधिक मात्रा में होता है और हमारी पाजन सक्ती को भी दुरस्त करता है इसलिए लोकी का जूस बनाईए यह काफी फायदेबंद होता है इसके लिए हमने एक मुलायम देखिए एकदम से कच्ची लोकी लिए है एक सेव एपल लिया है एक चम्मू एक चुथाई चम्मच काला नमक या सवानुसान नमक एक चुथाई चम्मच काली मिर्च और भुने जीरे का पाउडर एक इंच अध्रक का टुकड़ा लिया है अभी हम लोकी के छिलके को हटाएंगी अगर लोकी कच्ची है तो उसका छिलका ना उतारें दो बार तो गरम पानी से उपर से दुल लें वाश कर लें उसको हम पीसेज में काट लेंगे लोकी को हमने छोटे-छोटे पीसेज में काट लिया है अभी एपल को भी काट लेते हैं एपल हमने दो बार दुल लिया था कर शिलका नहीं उतारेंगे क्योंकि यह भी हमने गरम पानी से दुल लिया था छोटे-छोटे-छोटे पीसेज में इस तरह से इसको भी कट कर लेंगे सेब को हमने पीसेज में काट लिया है यह अध्रग जो लिया था इसको भी काट लेते हैं यह नीबू भी हमने काट लिया था इसको इसको लगा लिया है अभी हम जार में डाल लेंगे इस चीजों को कि लोगी को भी डाल देते हैं इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे कि अगर आपको लगे की लोगी में कम पानी है तो थोड़के सा पानी ही आट कर सकते हैं पीस्टे-टाइं अब इसको छान लेंगे, फिल्टर कर लेंगे इसको हमने छान लिया है, फिल्टर कर लिया है अभी इसमें काला नमक, स्वानो सार, मुना जीरा और काली मुर्च का पाउडर एक चुथा ही चमची और यह नीवु का रस थोड़ा सा मिक्स कर देंगे इस तरह से इस जूस का स्वाद और भी अधिक बड़ जाएगा आप इस एक बार जरू ट्राइब करते देखिए अगर आपको अमारी वीडियो पसंद आए तो प्लीज सस्काइब जरूर कीजिए लाइक कीजिए शेर कीजिए हम मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई रसिपी के साथ आपको झाओ तो प्या केसअ कीजिए जरूर के हैं?